अगर आप अपने डिवाइस को कुछ इस तरीके से पर्सनलाइज करना चाह रहे तो आज की वीडियो आप कंप्लीट देखो, एकदम डिटेल में बताया हूँ कि कैसे आप इसको कुछ इस तरीके से पर्सनलाइज कर सकते हैं। और ये ट्रिक हर AOSP ROM में वर्क कर दी, इसको miui पे ट्राई मत करना, सिर्फ AOSP में वर्क करता है। और यहाँ पे आपके डिवाइस रूट रहना चाहिए तभी ये ट्रिक वर्क कर दी। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपने डिवाइस को कुछ इस तरीके से पर्सनलाइज किया हुआ है, आप इसको कैसा भी अपने अकॉर्डिंग पर्सनलाइज कर ले सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे Iconify एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना पड़ता है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर ले सकते। तो Iconify को यूज़ करने से पहले आपके डिवाइस में यहाँ पे ए पैच या फिर कर्नल इश्यू या फिर मैजिस्क इंस्टॉल रहना पड़ता, तभी आप यहाँ पे Iconify को यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं जितने भी नाम लिया उन सब का इंस्टॉलेशन आपको मेरे इस चैनल पे मिल जाता, तो आप वीडियोस को जाके चेकआउट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको इंस्टॉलेशन बता देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ए पैच वर्किंग है, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको यहाँ पे Iconify को अपने डिवाइस से पहले इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ए पैच में आके इसको रूट परमिशन को ग्रांट कर देना है एंड then आपको इसको रन करना है। यहाँ पे सारे परमिशन को आप अलाउ कर दो एंड लेट्स गो भी आप टैप कर दो। ये आपके करंट custom rom के सारे स्पेसिफिकेशंस को एक्सट्रैक्ट करता। यहाँ पे देख सकते हैं एक्चुअल में आपको यहाँ पे क्या क्या हो रहा वो आपको इधर शो करता। सारे स्पेसिफिकेशन को एक्सट्रैक्ट करने के बाद ये आपके custom rom के स्पेसिफिक एक मॉडल बना देता। जस्ट आपको यहाँ पे थोड़ी देर वेट करना है। देख सकते हैं यहाँ पे प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे आपको रिबूट करने को बोल रहा तो आप एक बार अपने डिवाइस को रिबूट कर लेना। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा डिवाइस इधर रिबूट हो गया। यहाँ पे मैं ए पैच पे चलता हूँ और यहाँ पे मैं मॉड्यूल वाले सेक्शन पे चलता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Iconify का मॉड्यूल इधर ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो गया, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। रिबूट करने के बाद ये ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाता। अब यहाँ पे आप Iconify को ईजिली यूज कर सकते हैं। इसको मैं ओपन करता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे इसका इंटरफेस कुछ ऐसा आपको देखने को मिल जाता है। इसको आप इजीली यूज कर सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे सबसे पहले आपको आइकॉन पैक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे colour battery, media icon, settings icon यहाँ पे आप चेंज कर ले सकते हैं। कलर्ड बैटरी यहाँ पे अपन चलेंगे, इनेबल कर देता हूँ मैं इसको। बैकग्राउंड कलर को यहाँ पे आप कौन सा भी कलर सेट कर सकते हैं और फील्ड कलर को यहाँ पे आप कौन सा भी कलर सेट कर सकते हैं। तो आप बैटरी पे नोटिस करेंगे कि यहाँ पे कलर चेंज हो चुका है अपने अकॉर्डिंग, तो ऐसा आप इसको यूज कर ले सकते हैं। और मीडिया आइकॉन्स को यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं और सेटिंग्स आइकॉन को यहाँ पे चेंज कर ले सकते हैं। इतने सारे स्टाइल्स आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पे ग्रेडियंट पे इधर मैं सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं इनेबल पे टैप कर देता हूँ। थोड़ी देर ये प्रोसेसिंग करता हूँ एंड देख सकते हैं यहाँ पे नीचे अप्लाइड लिखा हुआ आ गया। अगर मैं चलूंगा यहाँ पे सेटिंग्स पे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आइकॉन्स है वो कम्प्लीटली चेंज हो चुके हैं। तो ऐसा आप इसको पर्सनलाइज भी कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत से स्टाइल्स आपको मिल जाते हैं, अपने अकॉर्डिंग जो भी रखना चाह रहे रख लो। ब्राइटनेस बार पे चलेंगे अपन तो यहाँ पे आपको इतने सारे ब्राइटनेस बार के स्टाइल्स मिल जाते हैं, अपने अकॉर्डिंग कोसा भी रख ले सकते हैं आप। मेरे को पर्सनली ये वाला ब्राइटनेस बार बहुत अच्छा लगता है तो इसको मैं इनेबल कर लेता हूँ। देख सकते हैं हमें अप्लाइड लिखा हुआ आ गया। अगर मैं इधर ब्राइटनेस बार भी चलता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे चेंज हो चुका है ये। और अपन अब चलेंगे क्यू एस पैनल स्टाइल्स पे, तो इतने सारे स्टाइल्स आपको मिल जाते हैं यहाँ पे पैनल टाइल्स के। तो अब इधर कौन सा भी स्टाइल को अप्लाई कर सकते हैं। ये वाला मैं इधर सेट कर लेता हूँ, इनेबल पे टैप कर देता हूँ मैं। थोड़ी देर आपको इधर वेट करना है एंड देख सकते हैं आप यहाँ पे टाइल्स ऑटोमेटिक चेंज हो चुके हैं। नोटिफिकेशन पे चलेंगे तो यहाँ पे नोटिफिकेशन का जो यूआई स्टाइल है उसको भी यहाँ पे आप चेंज कर ले सकते हैं। तो इधर मैं ये वाला सेलेक्ट कर लेके इनेबल कर लेता हूँ एंड देख सकते हैं आप यहाँ पे एक्चुअल में यहाँ पे चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। प्रोग्रेस बार को भी यहाँ पे आप चेंज कर ले सकते हैं, कौन सा भी इधर स्टाइल आप अप्लाई कर ले सकते हैं। और स्विच को यहाँ पे आप इनेबल कर ले सकते हैं। यहाँ पे बहुत से स्टाइल्स आपको मिलते हैं। आईओएस का स्विच यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता, इमोजी का स्विच आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता। जैसा एक आपको मैं रख के बताता हूँ, इमोजी का स्विच यहाँ पे अपन सेट कर लेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे टाइम ले रहा थोड़ा लोड होने के लिए। अप्लाइड लिखा हुआ गया तो यहाँ पे मैं सेटिंग्स पे चलता हूँ और यहाँ पे डिस्प्ले पे चलेंगे अपन तो देख सकते हैं यहाँ पे स्विच ऑटोमेटिक अप्लाई हो चुके हैं। कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्विच आपको देखने को मिलते हैं। और टोस्ट फ्रेम को यहाँ पे आप पर्सनलाइज कर सकते हैं। अब टोस्ट फ्रेम रहता क्या बोले तो अगर मैं यहाँ पे सेट करूँ एक टोस्ट फ्रेम तो यहाँ पे नीचे जो अप्लाई लिखा हुआ था उसको वो टोस्ट फ्रेम रहता। देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता। और आइकॉन शेप को भी यहाँ पे आप पर्सनलाइज कर ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। लाइक अगर मैं इधर आईओएस पे इसको सेट कर दूँ और अगर मैं चेक करूँ जाके तो देख सकते हैं मैं आइकॉन का जो शेप है वो चेंज हो चुका है। अगर आप यहाँ पे ट्वीक्स पे टैप करेंगे तो इधर आपको बहुत से अलग अलग कस्टमाइजेशंस मिल जाते हैं। अपने अकॉर्डिंग आप इसको कैसा भी पर्सनलाइज कर सकते हैं। मेरे को बहुत अच्छा लगता है ये, अपने अकॉर्डिंग अपन कैसा भी पर्सनलाइज कर ले सकते हैं। इधर कलर इंजन पे चलेंगे अपन तो यहाँ पे इसको मोनेट यहाँ पे आप इसको इनेबल कर सकते हैं। लाइक अगर आपके custom rom में पिच ब्लैक का जो डार्क थीम है वो अगर नहीं है तो यहाँ पे आप इसको इनेबल कर ले सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन है पिच ब्लैक डार्क। अगर इसको मैं इनेबल कर देता हूँ जो डार्क थीम है वो और भी ज़्यादा डार्क हो जाता, देखने में बहुत अमेजिंग लगता है ये। और मोनेट को यहाँ पे आप इनेबल कर ले सकते हैं। देख सकते हैं पे मोनेट इनेबल हो चुका है। और यूआई राउंडनेस पे चलेंगे अपन तो जो राउंडनेस है उसको यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग पर्सनलाइज कर सकते हैं। लाइक अगर राउंडनेस आपको फुल चाहिए तो उसको फुल पे सेट करके अप्लाई पे टैप कर दो। टाइल्स पे आप देख सकते हैं जहाँ पे जो राउंडनेस है वो इंक्रीज हो चुकी है। अगर आप नहीं चाहते राउंडनेस तो यहाँ पे इसको इतना सेट करके अप्लाई कर दो। देख सकते हैं यहाँ पे राउंडनेस कुछ इस तरीके से हो चुकी है। रोस एंड कॉलम्स को यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग पर्सनलाइज कर ले सकते हैं। लाइक कितने कॉलम्स होना, कितने रोस होना आपको। क्विक क्यू एस पैनल रो तो यहाँ पे आप इसको पर्सनलाइज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं थ्री पे सेट कर देता हूँ। जैसा मैं इसको यहाँ पे एक्सपैंड करता हूँ तो यहाँ पे आपको तीन रो देखने को मिलते हैं। अब अगर आपको एक रो होना है तो यहाँ पे आप सेट करके इसको कर ले सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ एक ही रो शो कर रहा हूँ। जब अपन एक्सपैंड करते हैं तो यहाँ पे कितनी रोज एंड कितने कॉलम्स चाहिए आपको वो भी यहाँ पे आप पर्सनलाइज कर सकते हैं। लाइक अगर मैं इसको एक्सपैंड करूँगा तो मेरे को उधर फाइव रोज चाहिए। अप्लाई पे टैप कर देता हूँ मैं। जैसा मैं इसको एक्सपैंड करता हूँ तो देख सकते हैं इधर मेरे को फाइव रोज मिल रहे हैं, one two three four five. Columns भी आपको जितने होना उतने आप रख ले सकते हैं। दो कॉलम्स है, देख सकते हैं यहाँ पे दो कॉलम्स है इधर। अगर आपको तीन चाहिए तो थ्री पे सेट करके इसको अप्लाई कर दो। अब आपको यहाँ पे देख सकते हैं थ्री कॉलम्स देखने को मिल रहे हैं। तो ये बहुत अच्छा है, आप इसको कैसा भी अपने अकॉर्डिंग पर्सनलाइज कर सकते हैं। आइकॉन्स एंड लेबल्स के अकॉर्डिंग आपको पर्सनलाइजेशन मिल जाते। लाइक आइकॉन का जो साइज है वो कितना रहना, टेक्स्ट है वो कैसा रहना, उसको यहाँ पे आप पर्सनलाइज कर सकते हैं। क्यूएस का टाइल साइज भी यहाँ पे आप इंक्रीज डिक्रीज कर ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। क्यूएस पैनल में जो मार्जिन है उसको भी यहाँ पे आप पर्सनलाइज कर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इसको आप मत छेड़ो, क्यों बोले तो ऊपर नीचे हो जाती है सेटिंग्स। स्टेटस बार पे चलेंगे तो आप इसकी पैडिंग को पर्सनलाइज कर सकते हैं, आप हाइट कितनी रहना, स्पेस देख सकते हैं आप लेफ्ट और राइट पे, उसको यहाँ पे आप इंक्रीज डिक्रीज कर ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अगर मैं इसको यहाँ पे जीरो पे सेट कर देता हूँ और अगर मैं इधर अप्लाई पे टैप कर देता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे जो स्टेटस बार पे स्पेस है वो कंप्लीटली हट चुकी है। और यहाँ पे इसको मोनेट पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लाइक ये सिस्टम एक बार रिस्टार्ट होता और स्टेटस बार में आप देख सकते हैं मोनेट अप्लाई हो चुका है अपने वॉलपेपर के अकॉर्डिंग। नेविगेशन बार को यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग पर्सनलाइज कर सकते हैं। अगर आप ये पिल को हाइड करना चाह रहे हैं, जो कीबोर्ड पे एक्स्ट्रा स्पेसिंग रहती नीचे, इसको आप रिमूव करना चाह रहे हैं तो इस वाले ऑप्शन को यहाँ पे आप इनेबल कर दो, तो जो पिल है और जो कीबोर्ड पे जो स्पेसिंग रहती है एक्स्ट्रा वो यहाँ पे रिमूव हो जाती। देख सकते हैं यहाँ पे पिल हट चुका है। अगर यहाँ पे मैं चलूँ कीबोर्ड पे, देख सकते हैं यहाँ पे जो एक्स्ट्रा स्पेस है वो भी यहाँ पे नहीं है। तो फुल स्क्रीन के मजे आप इधर ले ले सकते हैं और बहुत से अलग अलग स्पेसिंग आपको इधर देखने को मिल जाती। वॉल्यूम पैनल को भी यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग पर्सनलाइज कर ले सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे इतने स्टाइल्स आपको देखने को मिलते हैं, इधर अलग अलग स्टाइल्स पे यहाँ पे आप स्विच कर सकते हैं। और मिसलिनियस पे चलेंगे तो कुछ इस तरीके से ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। एक्सपोस्ट को भी यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं, एक्सपोस्ट का मॉड्यूल फ्लैश कर लो, एक्सपोस्ट मेनू यहाँ पे आप यूज कर ले सकते हैं। तो ये था एक क्विक रिव्यू। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो यार लाइक और सब्सक्राइब तो बनता कर देना। ऐसी अमेजिंग वीडियोस मैं अपने चैनल पे लाते रहता हूँ। तो चलो फिर अपन अब वीडियो को एंड करेंगे। I will see in the next one, till then good bye and peace out.